नेक्स्ट अगर हम बात करेंगे amniotes की, जहां पे आपके रेप्टाइल्स, एव्स और मैमल्स आ जाते हैं, वहां पे हमें थ्री और फोर चैम्बर्ड हार्ट मिलता है, बट सबके पास बेसिकली होते हैं दो एट्रिया और दो वेंट्रिकल्स। हाँ, अब ये डिपेंड करता है क्या वेंट्रिकल्स जो है उनके बीच में सेप्टम पूरा बना हुआ है, ठीक है, जैसे कि आपका बर्ड्स और मैमल्स में है, कि वो पार्शियली डिवाइड है जैसा कि रेप्टाइल्स में आपको मिलता है। अगर रेप्टाइल्स की बात हम करेंगे तो रेप्टाइल्स में होता है साइनस वेनोसस, यहाँ पे जो अभी हमने देखा फिशेस में भी होता है और एम्फीबियंस में भी होता है sinus venosus. But in case of birds and mammals वहां पे कोई साइनस वेनोसस नहीं होता है, ठीक है। एम्ब्रियोनिक स्टेज में आपको मिलता है in case of birds and mammals, but adults में ये एब्सेंट होता है। तो फिर यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे सीधा जो ब्लड है deoxygenated blood वो आ जाता है राइट एट्रियम में, फिर पहुंचता है राइट वेंट्रिकल में, जहां से फिर ये कंट्रैक्ट करने के बाद इसको भेजता है कहाँ पे, पल्मोनरी आर्टरी, जो इसको लंग्स के पास सप्लाई ले जाएगी। सिमिलरली सेम इन क्रोकोडाइल्स और बाकी जो रेप्टाइल्स हैं उनमें भी ऐसा ही होता है, पहले राइट ऑरिकल में आएगा, फिर वेंट्रिकल में, फिर पंप होके जाएगा आपका लंग्स के पास। बट यहाँ पे एक्स्ट्रा इनको क्या होता है, यहाँ पे साइनस वेनोसस होता है, नंबर वन बात। नंबर दूसरा, रेप्टाइल्स का जहां तक ताल्लुक है वहां पे वेंट्रिकल जो होता है वो पार्शियली डिवाइडेड होते हैं, बीच में उनका जो सेप्टम होता है वो पार्शियली डिवाइड रहता है, ठीक है, यानी इंटरमिक्सिंग होने के चांसेस है। But in case of crocodiles, वो भी रेप्टाइल्स है लेकिन वो एडवांस्ड रेप्टाइल्स है, क्रोकोडाइल्स और एलिगेटर्स, वहां पे अगर आप देखोगे तो वहां पे क्या होता है, वहां पे बिल्कुल जस्ट लाइक मैमल्स और बर्ड्स की तरह उनको पूरा डिवाइड रहता है। वेंट्रिकल के बीच में जो ये सेप्टम होता है इसको पूरा लेफ्ट और राइट में डिवाइड कर देता है, यहाँ पे कोई इंटरमिक्सिंग फिर नहीं होती है। ये एडवांस्ड, ये एक्सेप्शन है रेप्टाइल्स में, बाकी नॉर्मली पार्शियली इनमें डिवाइड रहता है, ठीक है। उसके बाद ये जो मैमल्स होते हैं उनके एम्ब्रियोनिक स्टेज में क्या होता है, यहाँ पे जो सेप्टम है दो ऑरिकल्स के बीच में वहां पे एक गैप रहती है, वहां पे एक होल होता है, ठीक है, जिसकी वजह से क्या है आपस में ब्लड की मिक्सिंग रहती है, उसको हम कहते हैं फोरामेन ओवेल। बट जब ये एडल्ट हो जाता है during the time of birth और जब ये चिक हैच होता है इन केस ऑफ बर्ड्स, ये बंद हो जाता है और वहां पे बस राइट साइड से एक डिप्रेशन रहता है, उसको हम कहते हैं फोसा ओवेल, ठीक है।
फर्दर अगर हम रेप्टाइल्स की बात करें तो साइनस वेनोसस जो है उससे ब्लड आ जाता है राइट एट्रियम में, ठीक है, बट बर्ड्स और मैमल्स में डायरेक्टली ब्लड आ जाता है। Further in case of crocodiles and alligators उनका आपका जो हार्ट है exactly almost similar to mammals है, four chambered, but in case of turtles and other squamates वहाँ पे एक थर्ड तीसरा चैम्बर आ जाता है, ठीक है। थर्ड चैम्बर जो है उसको हम कहते हैं कैवम वेनोसम। ये खाली टर्टल्स और स्क्वैमेट्स में पाया जाता है, बाकी क्रोकोडाइल्स में ये नहीं होता है, ठीक। ये बिल्कुल अपर इंटरवेंट्रिकुलर सेप्टम की बाउंड्री के पास होता है। इसका काम होता है ऑक्सीजन रिच और ऑक्सीजन पुअर ब्लड को स्पेसिफिक आर्टरीज की तरफ या उनसे दूर ले जाना। क्रोकोडाइल्स में लेकिन फर्दर एक मॉडिफिकेशन है, यहाँ पे जो दो वेंट्रिकल्स होते हैं उनके बीच में एक फोरामेन या एक चैनल जैसी होती है, उसको हम कहते हैं फोरामेन ऑफ पेनिजा, ठीक है। ये अलो करता है ब्लड को to move from one side of the heart to the other side. बाकी रेप्टाइल्स में ये नहीं पाया जाता है। जहाँ तक हम वर्टिब्रेट्स की बात करते हैं, अगर हम देखेंगे कि जो उनके एट्रिया ऑरिकल्स होते हैं उनसे जो ब्लड फ्लो करता है टुवर्ड्स वेंट्रिकल्स, ये गार्डेड रहता है किससे? वेल्व्स से। वेल्व्स जो होते हैं ये वन साइडेड होते हैं या वन वे वेल्व्स होते हैं, मतलब ब्लड यहाँ से यहाँ अंदर आ सकता है लेकिन वापस नहीं जा सकता है, ठीक है। ये बने रहते हैं कुछ फ्लैप्स, फ्लैप लाइक स्ट्रक्चर्स होते हैं या उनको हम कस्प्स भी कहते हैं। ड्यूरिंग रिलैक्सेशन जिसको डायस्टोल कहते हैं, एट्रिया जो होते हैं उससे ब्लड निकल के पहुँचता है इन वेंट्रिकल्स, ये फ्रीली फ्लो करता है through these valves. But during ventricular contraction जिसको सिस्टोल कहते हैं, उस टाइम पे ये कस्प्स जो होते हैं वो ऊपर की तरफ फोर्स हो जाते हैं और ये बंद हो जाते हैं, ठीक है। ये यहाँ पे जो देख सकते हो आप ये वाले, ठीक है, ये यहाँ पे तीन फ्लैप्स है और यहाँ पे दो, ठीक। जब ब्लड नीचे जाएगा तो ये खुल जाएँगे ऐसे, यहाँ पे आप देख सकते हो जब ब्लड आता है तो ये खुल जाएगा, लेकिन अगर ब्लड वापस जाने की कोशिश करेगा तो ये फ्लैप बंद हो जाते हैं। तो ये वन वे वेल्व्स होते हैं, ठीक है। इन वेल्व्स को हम कहते हैं बाइकस्पिड या ट्राइकस्पिड वेल्व के नाम से आपने ऑलरेडी इनका नाम सुना होगा, ठीक। ये वाले जो होते हैं ये यहाँ पे पोजीशन में कैसे रहते हैं, इनको छोटे-छोटे यहाँ पे ये टेंडनस कॉर्ड्स होते हैं जिनको हम कहते हैं कॉर्डा टेंडिने, ठीक है, जो खुद अटैच रहते हैं इन पैपिलरी मसल्स के साथ जो वेंट्रिकुलर वॉल्स से जुड़ी रहती है, ठीक है, पैपिलरी मसल्स यानी वेल्व्स गार्ड करते हैं किनको, बाउंड्री जो है ऑरिकल और वेंट्रिकल की, वहां पे रहते हैं, ठीक, ब्लड फ्लो का आना और रोकना वो इन पे डिपेंड है। ये खुद जुड़े रहते हैं कुछ ये छोटे छोटे जो कॉर्ड्स होते हैं टेंडिनस कॉर्ड्स, जिनको हम कहते हैं कॉर्डा टेंडिने, जो फिर फर्दर अटैच्ड रहते हैं पैपिलरी मसल्स के साथ, ठीक है, जो वेंट्रिकुलर वॉल से प्रोजेक्ट होते हैं। रेप्टाइल्स और बर्ड्स में हर किसी वेल्व के एक या दो कस्प्स होते हैं, ठीक है, वन टू टू कस्प्स होते हैं उनको। But in case of mammals, वहां पे अगर आप देखोगे जो लेफ्ट साइड होता है वहां पे जो वेल्व होता है उसमें ये दो कस्प्स होते हैं, और राइट साइड से अगर आप देखोगे वहां पे थ्री कस्प्स होते हैं, ठीक है। यहां पे, यहां से आपको ये व्यू है हार्ट का, अगर हम काट देंगे इससे ऊपर एट्रिया बाहर हटा देंगे एट्रियम, ठीक है, ऑरिकल्स को हमने बाहर कट कर दिया, तो ऊपर से जब आप हार्ट को देखोगे वहां पे आपको दिखेगा राइट साइड में यहाँ पे ये तीन फ्लैप्स जैसे हैं, एक दो और तीन, ठीक है। इस वैल्यू को हम कहते हैं ट्राइकस्पिड वैल्व। और अगर आप यहां से देखोगे लेफ्ट साइड से, जो लेफ्ट वेंट्रिकल और लेफ्ट ऑरिकल को जोड़ता है, ठीक है, वहां पे दो ही फ्लैप्स, दो कस्प्स इसमें होते हैं, इसलिए इसको हम कहते हैं बाइकस्पिड वैल्व, या इसका दूसरा नाम है मिट्रल वैल्व के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। ये ऊपर से ब्लड आ सकता है लेकिन फिर वापस वेंट्रिकल से ब्लड ऑरिकल में नहीं जा सकता है। फर्दर अगर हम देखेंगे इसके बगैर भी वेल्व्स होते हैं किन में, जो आपका एओर्टिक आर्च होता है उसका, ठीक, और राइट साइड से जो वेंट्रिकल होता है उनके कनेक्शन के बीच में, यहां पे अगर आप देखोगे ये ये जो है जो लंग को जाती है यहां पे होते हैं वेल्व, और ये मेन एओर्टा यहां पे भी वेल्व होते हैं। इनको हम कहते हैं सेमी ल्यूनर वेल्व्स, ठीक है। इनका काम क्या होता है, जब वेंट्रिकल से ब्लड निकल के जाता है, deoxygenated blood कहाँ, लंग्स की तरफ, वो वापस ना आ जाए उसको रोकने के लिए यहाँ पे ये वेल्व होते हैं, ठीक है।
और जब लेफ्ट वेंट्रिकल से ब्लड पंप होता है इनटू मेन सिस्टमिक एओर्टा, फिर पूरी बॉडी में सप्लाई होता है, वो ब्लड वापस ना सरक जाए वेंट्रिकल में, उसके लिए यहाँ पे वाल्व होते हैं। तो इनको हम कहते हैं सेमिल्यूनर वाल्व्स। यहाँ पे आप देख सकते हो जब ब्लड ऊपर से ऑरिकल से जाता है कहाँ, वेंट्रिकल्स में, तो उस टाइम पे ये ये कस्पिड वाल्व्स जो है बाइकस्पिड एंड ट्राइकस्पिड खुल जाते हैं और अंदर चला जाता है। और जिस टाइम से जब कंट्रैक्शन होता है, वेंट्रिकुलर कंट्रैक्शन, उस टाइम पे ये पल्मोनरी वाल्व जो फिर लंग्स की तरफ जाएगा ब्लड, और मेन एओर्टिक जो फिर सिस्टमिक एओर्टा से पूरी बॉडी को जाता है, ये खुल जाते हैं और वापस नहीं आएगा। ठीक है, तो यहाँ पे हमने देखा तीन टाइप्स के हमें हार्ट्स और सर्कुलेटरी सिस्टम्स मिले। सबसे सिंपलेस्ट हमने देखा फिशेस में, जो कि टू चैम्बर्ड था, वहां पे पहले एट्रियम में ब्लड आता है, ब्लड फिर वेंट्रिकल से जाएगा गिल्स के पास, गिल्स से फिर पूरी बॉडी में सप्लाई हो जाता है। ठीक, यानी हार्ट के पास खाली deoxygenated blood आता है, कभी oxygenated blood नहीं पहुंचता है। इन केस ऑफ एम्फीबियंस दोनों टाइप्स के ब्लड आते हैं, ठीक, oxygenated भी और deoxygenated भी, बट फिर बॉडी में मिक्स्ड ब्लड सप्लाई हो जाता है क्योंकि वेंट्रिकल यहाँ पे एक ही होता है, वहां पे मिक्सिंग हो जाती है। इन केस ऑफ रेप्टाइल्स जहां पे थ्री चैम्बर्ड हार्ट है, वहां पे हमने देखा वहां पे थोड़ी इंटरमिक्सिंग होती है, but as compare to amphibians बहुत कम होती है, तो जो इनका ब्लड होता है कुछ ज्यादा ही oxygenated होता है इन कंपैरिजन टू एम्फीबियंस। ठीक है, और यहाँ पे पार्शियली डिवाइड रहते हैं ventricle, except in case of crocodiles and alligators, जहाँ पे बिल्कुल फोर चैम्बर्ड है, कोई मिक्सिंग ब्लड की नहीं होती है उस टाइम पे। और फाइनली फोर चैम्बर्ड जो हमने देखा हार्ट बर्ड्स और मैमल्स में, वहां पे लेफ्ट साइड में बिल्कुल oxygenated और राइट साइड से बिल्कुल deoxygenated blood, ठीक, वहां पे कोई इंटरमिक्सिंग नहीं होती है। उसके बाद अगर हम बात करें कंट्रोल कोऑर्डिनेशन का, जो इनर्वेशन रहती है नर्व्स वगैरह की हार्ट के साथ, ठीक है, अगर हम देखेंगे इनवर्टिब्रेट्स एम्ब्रियोनिक हार्ट पल्सेट करना स्टार्ट करता है इवन बिफोर कि कोई नर्व इसके पास पहुंचती है, और एडल्ट में एडल्ट हार्ट टिश्यू को अगर प्रॉपर फिजियोलॉजिकल सोल्यूशन से इन्फ्यूज किया जाए तो ये कंटिन्यूअसली पल्सेट करता रहेगा इवन आफ्टर इससे नर्व्स को कट किया जाए। ऐसे हार्ट को हम क्या कहते हैं? ऐसे हार्ट को हम मायोजेनिक हार्ट कहते हैं, जो हायर एनिमल्स में पाया जाता है, जिसमें हार्ट मसल की कंट्रैक्शन ऑटोजेनिक होती है, यानी requiring no extrinsic neural stimulus for contraction, या कंट्रैक्शन की इनिशिएशन के लिए कोई न्यूरल स्टिमुलस नहीं चाहिए। फिर पल्सेशन जो है ये डिपेंड करती है appropriate concentration of certain electrolytes, जैसे आपका सोडियम आयन हो गया, पोटेशियम आयन हो गया, कैल्शियम आयन्स हो गए, तो इनकी proper concentration in tissue fluids, वो उससे पल्सेशन की रेट क्या रहेगी, ठीक है, कैसे चलेगा, वो इस पे डिपेंड रहता है। बट कंट्रैक्शन ऑफ एंटायर हार्ट जो स्टार्ट होती है एक रेस्ट्रिक्टेड रीजन जिसको हम कहते हैं यहाँ पे साइनस वेनोसस में होता है in case of lower vertebrates, ठीक, उसी को हम पेस मेकर कहते हैं। लेकिन हमें पता है रेप्टाइल्स के बाद साइनस वेनोसस एब्सेंट होता है, तो वहाँ पे क्या होता है, वहाँ पे इस राइट ऑरिकल के रीजन में होता है, उसको हम कहते हैं साइनो एट्रियल नोड या एसए नोड के नाम से जिसको आप जानते हो, ठीक है, वो पाया जाता है in case of birds and mammals, ठीक। उससे क्या होता है, उसी से पहली करंट जनरेट होती है। बेसिकली ये जो होता है it is modified cardiac muscle और कनेक्टिव टिश्यू, ये उसी से बनता है, वहीं से कंट्रैक्शन स्टार्ट हो जाती है। कंट्रैक्शन फिर स्प्रेड करती है, ठीक है, ये स्प्रेड होती है through a conducting system of fibres into ventricle and other contracting regions, ठीक है। उसके लिए मैमल्स में अगर आप देखोगे ऐसे नोड के अलावा एक और नोड पाया जाता है जिसको हम कहते हैं ऑरिक्यूलोवेंट्रिकुलर नोड या एवी नोड कहते हैं, ठीक। इसमें परकंजी फाइबर्स के नाम से, ठीक है, परकंजी फाइबर्स के नाम से कुछ फाइबर्स होते हैं, ठीक, और न्यूरॉन लाइक फाइबर्स जो कि एक्चुअली मॉडिफाइड कार्डियक मसल्स होते हैं। परकंजी फाइबर्स जो होते हैं एवी नोड से निकलने के बाद लेफ्ट और यहाँ से ये लेफ्ट और, अ, राइट बंडल्स में डिवाइड हो जाते हैं और इंटरवेंट्रिकुलर सेप्टम के थ्रू यहाँ एपेक्स तक पहुँच जाते हैं, जहाँ पे ये फिर दाएँ बाएँ मुड़ते हैं, दे टेक टर्न्स और पूरे वेंट्रिकल्स को फिर स्वीप करते हैं। तो करंट भी ऐसे ही चलती है, कंट्रैक्शन यहाँ से स्टार्ट होता है, यहाँ पहुँचता है, फिर पूरे हार्ट में कंट्रैक्शन जहाँ जहाँ से इसको कंट्रैक्टिंग रीजन्स होते हैं वो फिर इसमें स्टार्ट होके एंड हो जाता है, ठीक है। अब जो हार्ट की रेट होती है, ठीक है, rate at which heart beats are initiated, ठीक, इसमें नर्वस और एंडोक्राइन सिस्टम दोनों का इन्फ्लुएंस रहता है। ये रेट इससे भी इन्फ्लुएंस होती है कि वेनस ब्लड कितना फिल होता है। जैसे कि एक्सरसाइज के टाइम पे वेनस ब्लड ज्यादा वेंट्रिकल में फिल होता है तो उस टाइम हार्ट रेट भी बढ़ती है। बट मेन जो कंट्रैक्शन स्टार्ट होती है वो एक इंट्रिंसिक प्रॉपर्टी होती है कार्डियक मसल की in case of myogenic heart, जो कि आपको वर्टिब्रेट्स में मिलता है। आई होप कि इस लेक्चर से आपके कुछ कॉन्सेप्ट्स क्लियर हुए होंगे। बाकी अगर कुछ क्वेश्चंस होंगे या कुछ क्वेरीज होंगे तो प्लीज़ आप कमेंट्स में उनको लिख सकते हैं। Thank you.